हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका great study यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं ntpc का फाइनल आंसर की और ntpc CBT 1 का रिजल्ट के बारे में, जो कि इस न्यूज़पेपर में छपा है। तो जैसा कि फ्रेंड्स, ntpc का एग्ज़ाम हो चुका है और उसका जो पिछले सप्ताह आंसर की जारी कर दिया गया था और उसका फाइनल आंसर की अभी आना बाकी है और फाइनल आंसर की के बाद यहाँ रिजल्ट का भी डेट भी आना बाकी है। तो फ्रेंड्स, इस न्यूज़पेपर में बताया गया है कि ntpc का फाइनल आंसर की कब से कब तक आएगा और ntpc का CBT 1 का रिजल्ट कब जारी किया जाएगा। और साथ में फ्रेंड्स ये जानेंगे कि ntpc के साथ साथ यहाँ ग्रुप डी का भी एग्ज़ाम होना बाकी है और ग्रुप डी का एग्ज़ाम किस डेट में जारी किया जाएगा शेड्यूल एग्ज़ाम के लिए। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करें। तो फ्रेंड्स, ये जो न्यूज़ छपा है जनसत्ता न्यूज़ में है और इसमें लिखा है RRB NTPC result 2021 CBT 1 का रिजल्ट यहाँ होगा जारी। और नीचे आने पे यहाँ पे देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, डेट जो है 30 अगस्त के डेट में है और दस बजकर इक्यावन मिनट पे ये न्यूज़ आया है। यहाँ पे लिखा है RRB NTPC result 2021 railway recruitment board RRB द्वारा RRB NTPC CBT 1 का रिजल्ट जल्द ही जारी किए जाने की संभावना है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार फाइनल आंसर की 31 अगस्त, यानी फ्रेंड्स जो आंसर की जारी किया गया है पिछले सप्ताह, उसका फाइनल आंसर की यहाँ 31 अगस्त तक जारी कर दिया जाएगा। वहीं परीक्षा का रिजल्ट सितंबर के पहले हफ्ते में जारी किया जा सकता है। सभी सभी उम्मीदवार RRB NTPC result 2021 जारी होने के बाद बोर्ड की आधिकारिक website R R B C D G dot gov dot in पर चेक कर सकेंगे। CBT 1 सफलतापूर्वक पूर्वक पास करने वाले उम्मीदवार CBT 2 में बैठने के लिए योग्य माने जाएंगे। बोर्ड द्वारा पैंतीस हज़ार से अधिक पदों पर भर्ती के लिए यह परीक्षा दिसंबर 2021 से 2021 तक सात चरणों में आयोजित की थी। हालांकि देश भर में बढ़ते कोविड नाइन्टीन मामलों को देखते हुए अप्रैल में परीक्षा स्थगित कर दी गई थी और फिर स्थिति सुधरने के बाद आखिरी चरण की जो सेवन्थ फेज का एग्ज़ाम था वो जुलाई में आयोजित की गई और हाल ही में बोर्ड ने उम्मीदवारों के लिए आंसर की जारी किया था, जिसके लिए आपत्ति दर्ज करने की आखिरी तारीख 23 अगस्त 2021 था। यानी कि क्वेश्चन में कोई त्रुटि अगर किन्हीं कैंडिडेट को मिलता है तो वो क्वेश्चन राइज कर सकते हैं प्रॉब्लम, और वो जो डेट था वो 23 अगस्त 2021 तक था, जो कि ख़त्म हो चुका है। तो फ्रेंड्स यहाँ फाइनल आंसर की आना अभी बाकी रह गया है। हम्म। अब बात करें फ्रेंड्स यहाँ ग्रुप डी का, तो ग्रुप डी का एग्ज़ाम फ्रेंड्स अक्टूबर के बाद यहाँ पे संभावित डेट दिया गया है कि अक्टूबर के बाद लास्ट अक्टूबर लास्ट अक्टूबर के लास्ट वीक में यहाँ पे आरआरबी की तरफ से नोटि नोटिस जारी कर दिया जाएगा एग्ज़ाम रिलेटेड कि कब से एग्ज़ाम शुरू होगा। तो ये न्यूज़पेपर में भी आया है फ्रेंड्स कि railway ग्रुप डी का एग्ज़ाम जो है अक्टूबर के लास्ट वीक में यहाँ पे आरआरबी की तरफ से नोटिस जारी कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था RRB NTPC का आंसर की और रिजल्ट रिलेटेड इस न्यूज़ में। तो इस वीडियो में बस इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।